हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study tips पर। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज है 26 जुलाई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हो सकते हैं जो सारे के सारे एग्जाम रिलेवेंट होंगे, आपको इन सारे क्वेश्चंस को अपने पेन कॉपी पर नोट डाउन करने हैं, या फिर आपको अगर इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट बॉक्स में जाएं, वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर लें और रिवीजन कर सकते हैं। आज है 26 जुलाई 2021 और आज के इंपॉर्टेंट current affairs का सेशन लेकर मैं प्रीतम कुमार आपके सामने हाजिर हो चुका हूं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपके लिए ओलंपिक जो कि 23 जुलाई 2021 से टोक्यो में ओलंपिक स्टार्ट हो चुकी है, उसके बारे में थोड़ी सी हम जानकारी लेंगे। तो चलिए देखते हैं टोक्यो ओलंपिक 2020 जो कि इस बार अभी हो रही है 2021 में कोविड पैंडेमिक के कारण। कोविड पैंडेमिक के कारण इसे 2020 में होना था, लेकिन इसे शिफ्ट कर दिया गया था। 4 सालों पर समर ओलंपिक्स हो रहा है, 4 सालों पर होता है। पिछले बार 2016 में रियो में हुआ था। कहां पर? रियो में। और इस बार होने वाला था 2020 में जापान के टोक्यो में, लेकिन शिफ्ट करके 2021 में हो रहा है। तो होस्ट सिटी कौन है इस बार? Tokyo, Japan. और इसका मोट्टो क्या रहा है इस बार का? मोटो यूनाइटेड बाय इमोशन। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि समर ओलंपिक 2016, समर ओलंपिक 2020 की मोटो क्या रही है। तो इस बार जो जापान में जो हो रहा है उसका मोटो है यूनाइटेड बाय इमोशन। कितने देशों ने भाग लिया है इसमें? कितने देशों ने भाग लिया है? तो 205 प्लस EOR team, यानी कि रेफ्यूजीज टीम। कौन से? रेफ्यूजीज टीम, ठीक है। तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि ये रेफ्यूजीज टीम क्या है, ठीक है। एक मिनट, रेफ्यूजीज टीम। तो ये जो रेफ्यूजी टीम है 2016 की रियो ओलंपिक में पहली बार इसे शामिल किया गया था। रेफ्यूजी शरणार्थी लोगों का एक टीम बनाया जाता है और उसको खेल में शामिल किया जाता है। तो इस बार जो रेफ्यूजी टीम से कितने खिलाड़ी गए हैं? तो 29 खिलाड़ी। कितने? 29 एथलीट्स गए हुए हैं। कितने खेलों में भाग लेंगे? तो 12। इसको आपको याद रखना है, रेफ्यूजी टीम, ठीक है। Refugee team, International Olympic Committee refugee team जो घोषित करती है उसमें 29 खिलाड़ियों ने भाग लिया है, 12 खेलों में ये शामिल होंगे एथलीट्स। और कितने एथलीट्स इसमें भाग लेंगे? 11,326, 11,326। कितने इवेंट होंगे? 339 इवेंट होंगे 33 स्पोर्ट्स में, ठीक है। ओपनिंग कब हुआ? तो 23 जुलाई 2021 को। कब ये खत्म होने वाला है? 8 अगस्त 2021 को। और इसमें कौन सा देश टॉप पर रहा, किसको कितना मेडल मिला, और डेली बाइस पर अपडेट आपको इसी टाइम, मतलब इस शो में, current affairs के शो में मैं आपके सामने लेकर हाजिर हो जाऊंगा। तो आप टेंशन ना लें और केवल केवल वीडियो को पूरा देखें, जिससे कि आप हमें थोड़ी सी सपोर्ट मिलेगी और आपके लिए मेहनत करने का हमें मोटिवेशन मिलेगा। किसके द्वारा इसका ओपनिंग किसके द्वारा किया गया? तो जापान का एम्परर नारुहितो के द्वारा। किसके द्वारा? जापान के एम्परर नारुहितो के द्वारा। कोल्ड्रन यानी कि जो मसाल होता है, जैसे कि ओलंपिक का मसाल को किसने जलाया? ओपनिंग सेरेमनी में ओलंपिक कोल्ड्रन को किसने जलाया? तो नाओमी ओसाका, ठीक है, नाओमी ओसाका ने। स्टेडियम कौन सा है? Olympic stadium, Tokyo, Japan. चलिए अब देखते हैं अभी तक का जो अपडेट है, ठीक है, कौन से कंट्री जो टॉप 10 में है और इंडिया का क्या स्थान है अभी तक, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम पे। तो फर्स्ट रैंक पर है चाइना, ठीक है। चाइना के पास अभी इस टाइम पे 6 गोल्ड हो चुके हैं, 1 सिल्वर, 4 ब्रोंज, कुल मिलाकर 11 मेडल के साथ ये टॉप पर है। दूसरे स्थान पर जापान है, जहां पर कि ये ओलंपिक खेल हो रहा है। 5 गोल्ड 1 सिल्वर के साथ ये 6 मेडल के साथ अभी तक, यानी कि अभी जिस टाइम पे मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम तक जापान के पास 6 मेडल के साथ वो दूसरे स्थान पर है। यूएसए यानी कि अमेरिका 10 मेडल के साथ तीसरे स्थान पर है, लेकिन इसका गोल्ड कम होने के कारण ये जापान से क्या है, पीछे चला गया, ठीक है। गोल्ड पर ये रैंकिंग डिपेंड करता है, ये देखकर हमें पता चल रहा है। उसके बाद साउथ कोरिया है, रसिया है, इटली है, ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस है, हंगरी, ट्यूनिसिया, आप ये देख सकते हैं। फिर 25वें नंबर पे इस टाइम पे इंडिया 25वें नंबर पे जो मेडल का पायदान है, मेडल टेबल में 25वें नंबर पर है, ठीक है, 25वें पायदान पर, यानी कि इंडिया के पास अभी केवल एक ही मेडल है और वो भी सिल्वर मेडल है। किसने जीता? किसने जीता? तो मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग कैटेगरी में इसको जीता है। तो अभी इंडिया के पास केवल एक ही सिल्वर मेडल है। चलिए अब देखते हैं कारगिल विजय दिवस किस दिन मनाया जाता है। कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को हर साल मनाया जाता है। ये बार ये जो है कारगिल विजय दिवस का कौन सा संस्करण है, आपको ये कमेंट बॉक्स में बताना है। कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को हर साल मनाया जाता है। इसी दिन पाकिस्तान के साथ लड़ाई करते हुए पाकिस्तान को हराकर हमारे देश के सेना ने कारगिल पर विजय हासिल की थी। तो इस दिन को हम लोग कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाते हैं, 26 जुलाई 2021। तो ये इसका 22वां संस्करण है। कितना? 22वां संस्करण है, आपको इसका याद रखना है। अब हम लोग देखते हैं कि जो इंपॉर्टेंट डेज हैं जुलाई के, ठीक है, जुलाई अब खत्म होने पर है, तो हम लोग इंपॉर्टेंट डेज को याद करते हैं क्योंकि ये एग्जाम में आते हैं। 1 जुलाई को कौन सा डे मनाया जाता है? National doctors day, national doctors day. 2 जुलाई को world UFO day, world sports journalist day. July के फर्स्ट सैटरडे को मनाया जाता है international day of cooperatives, international day of cooperatives, first Saturday of July. 4 जुलाई को कौन सा डे मनाया जाता है? American Independence Day, American Independence Day. 6 जुलाई को कौन सा डे मनाया जाता है? World zoonosis day. ये जूनोज क्या है, मैंने अपने वीडियो में इसके बारे में चर्चा किए हैं, ठीक है। उसके बाद 11 जुलाई को कौन सा डे मनाया जाता है? World population day. 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। 12 जुलाई को मनाया जाता है वर्ल्ड मलाला डे। 17 जुलाई को world day for international justice. 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे। तो ये हो गई हमारा डे से रिलेटेड बात। और अभी हम लोगों ने देखा 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस। 24 जुलाई को भी एक डे मनाया जाता है जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, 24 जुलाई का डेट है, ठीक है, इनकम टैक्स डे, ठीक है, इनकम टैक्स डे जो कि CBDT, ठीक है, central board of direct taxes India के द्वारा मनाया जाता है इनकम टैक्स डे 24 जुलाई को, ठीक है, हर साल 24 जुलाई को मनाया जाता है और इस बार 24 जुलाई 2021 को मनाया गया इनकम टैक्स डे। चलिए अब हम लोग डे के सेक्शन से अगर क्वेश्चन आएगा तो हम आसानी से जवाब दे पाएंगे। इंद्र 2021 एक युद्धाभ्यास है, वॉर एक्सरसाइज है, किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है और इस बार किन दो देशों के बीच किया जाएगा, तो ये रसिया के साथ इंडिया इंद्र 2021 अभ्यास करेगी, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि रसिया के साथ इंद्र अभ्यास करती है कौन सा देश, इंडिया, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। ये जो इंद्र के बारे में अगर बात करें, इंद्रा 2021, ठीक है, इसमें ये कब से कब तक होगा, 1 से 15 अगस्त 2021 तक, 1 से 15 अगस्त 2021 तक। उसके बाद अगर बात करें कि ये कहां पर आयोजित होता है, जो कि पूछा जाता है, जनरली पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, तो ये रूस के वोल्गोग्राड, ठीक है, रूस के वोल्गोग्राड एक क्षेत्र में, ठीक है, और ये वोल्गोग्राड क्षेत्र में कौन सा अभ्यास रेंज में, कौन सा एक्सरसाइज रेंज में, तो प्रूडोबोई, ठीक है, आपको याद रखना है, प्रूडोबोई अभ्यास रेंज में भारत और रसिया की सेना के द्वारा इंद्र 2021 युद्ध अभ्यास 1 से 15 अगस्त तक वोल्गोग्राड के प्रूडोबोई अभ्यास रेंज में किया जाएगा। तो ये बात आपको याद रखनी है। वहीं पर अगर युद्ध अभ्यास से बात करें, मिलिट्री एक्सरसाइजेस से बात करें, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि इंडिया और थाईलैंड के बीच एक एक्सरसाइज होता है कॉर्पेट, ठीक है, इंडो थाईलैंड कॉर्पेट अभ्यास होता है एक अभ्यास। और ये जो 2021 में जो होने वाला है, 2021 में जो हुआ है, ठीक है, ये इसका 31st addition था, 31वां संस्करण था कॉर्पेट का, ठीक है, 31वां संस्करण था कॉर्पेट का। इंडिया और थाईलैंड के बीच होता है कॉर्पेट। और इस बार जो कहां पर हुई है, तो ये हुआ है अंडमान सागर में। कहां पर? अंडमान सागर में इस बार हुआ है कॉर्पेट, ठीक है, कॉर्पेट अंडमान सागर में हुआ है और नौसैनिक अभ्यास है, नेवी फोर्स के द्वारा किया जाने वाला ये अभ्यास है कॉर्पेट। वहीं यूक्रेन और अमेरिका दो देश के बीच होने वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध एक्सरसाइज है जिसका नाम है सी ब्रिज ड्रिल्स, ठीक है, जिसका नाम है सी ब्रिज ड्रिल्स, आपको इसे भी याद रखने हैं, sea bridge drills, sea bridge drills ये किसके साथ किया जाता है? ये यूक्रेन और अमेरिका जो है करती है। ये नौसैनिक अभ्यास है, यानी कि नेवी फोर्स के द्वारा अभ्यास किया जाता है। कहां पर किया गया इस बार? काला सागर में, ठीक है, ब्लैक सी में ये अभ्यास किया गया है नेवी फोर्स के द्वारा। किसके किसके नेवी फोर्स के द्वारा? यूक्रेन और अमेरिका के नेवी फोर्स के द्वारा ये अभ्यास किया गया है सी ब्रिज ड्रिल्स, याद रखने हैं। इंडिया और फ्रांस के airforce के द्वारा एक अभ्यास किया जाता है जिसका नाम है डेजर्ट नाइट, ठीक है, डेजर्ट नाइट। और ये जो 2021 में किया गया, ये कहाँ कब किया गया, ठीक है, तो ये किया गया 20 से 24 जनवरी 2021, ठीक है, 20 से 24 जनवरी 2021 के बीच डेजर्ट नाइट 2021 वाला युद्धाभ्यास भारत और फ्रांस के airforce के बीच किया गया। कहां पर किया गया? तो जोधपुर में। कहां पर किया गया? जोधपुर में। ये बात आपको यहां से याद रखने हैं, इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। वहीं पर देखिए, वहीं पर हम लोग देखते हैं कि बुडापेस्ट में चल रहे विश्व कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप, मैंने यहाँ रेसलिंग यहाँ पर मिस है, ठीक है। बुडापेस्ट में चल रहे विश्व कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत की ओर से स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो देखिए बुडापेस्ट में चल रहा है, बुडापेस्ट हंगरी के बुडापेस्ट में चल रहा है विश्व कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप, इसके लास्ट दिन में 73 किलोग्राम 73 किलोग्राम कैटेगरी में भारत की प्रिया मलिक, ठीक है, भारत की प्रिया मलिक ने गोल्ड मेडल को अपने नाम किया है। बहुत गर्व की बात है, जो कि ये चल रहा है हंगरी के बुडापेस्ट में। कौन सा? विश्व कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड जीता है, स्वर्ण पदक जीता है किसने? भारत की प्रिया मलिक ने। किसको हराया? तो ये बेलारूस की सेनिया पातापोविच को, ठीक है, बेलारूस की सेनिया पातापोविच को इसने हराया, ठीक है, 5-0 से हराया है, ठीक है, 5-0 से, और अपने नाम गोल्ड मेडल किया। वहीं आप देख रहे होंगे मीराबाई चानू, एक अभी तक जो ओलंपिक हो रहे हैं, टोक्यो ओलंपिक 2021 जो हो रहे हैं, इसमें मीराबाई चानू ने अभी पहला स्वर्ण रजत पदक लिया है भारत की ओर से वेट लिफ्टिंग में, ठीक है, ये आपको यहां से याद रखने हैं। अब देखते हैं यूएई का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किस भारतीय मूल के व्यक्ति को मिला है? तो Yusuf Ali MA, which Indian origin person received UAE's highest civilian honour? Yusuf Ali MA को मिला है ये यूएई का नागरिक सर्वोच्च नागरिक सम्मान। वहीं पर आशुतोष भारद्वाज, ठीक है, आशुतोष भारद्वाज को कौन सा इंपॉर्टेंट अवार्ड मिला है अभी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो ये है देवी शंकर अवस्थी अवार्ड 2020 वाली मिली है, 2021 में देवी शंकर अवस्थी अवार्ड, ठीक है। वहीं पर बात करते सुमन चक्रवर्ती की, तो इसे जीडी बिड़ला अवार्ड दिया गया है। GD Birla award, GD Birla award. ये जीडी बिड़ला अवार्ड जो ये 33वां संस्करण था इसका, 33वां 30 जीडी बिड़ला अवार्ड दिया गया कि इसको सुमन चक्रवर्ती को। और ये जीडी बिड़ला अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो साइंटिफिक रिसर्च के क्षेत्र में जीडी बिड़ला अवार्ड दिया जाता है। वहीं पर विश्वभूषण हरिचंदन आंध्र प्रदेश के गवर्नर हैं और इन्हें कौन सा सम्मान मिला है? तो कलिंग रत्न सम्मान इन्हें अभी दिया गया है। तो इन सारे सम्मान को आपको याद रखने हैं, जो कि मैं ऑप्शन के साथ आपको करा देता हूं। भारतीय मूल के एनआरआई, यहां पर इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। भारतीय मूल के एनआरआई व्यवसायी यूसुफ अली एमए को अबू धाबी के क्राउन प्रिंस शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान ने शीर्ष नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया। वही बात मैंने बताया, व्यवसायी यूसुफ अली एमए प्रतिष्ठित खुदरा समूह लुलु के अध्यक्ष हैं, ठीक है, और उन्हें यह सम्मान अबू धाबी के व्यापार व उद्योग में उत्कृष्ट योगदान और उनकी विभिन्न परोपकारी गतिविधियों के लिए प्रदान किया गया है। ये 47 ईयर से, मतलब 47 साल से अबू धाबी में रह रहे हैं और 11 लोगों को, ठीक है, 11 लोगों को इस बार सर्वोच्च नागरिक सम्मान यूएई का दिया जा रहा है, जिसमें कि एकमात्र भारतीय मूल के हैं यूसुफ अली एमए। चलिए इसके बारे में हमने बात कर लिया। अब देखते हैं आगे कि काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर जिन्हें यूनेस्को ने विश्व धरोहर में शामिल किया है, किस राज्य में अवस्थित है? आप यहां पर देख पा रहे होंगे विश्व धरोहर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर को शामिल कर लिया गया। ये तेलंगाना में स्थित है, तेलंगाना के पालमपेट में स्थित है काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर। तेलंगाना पालमपेट में ये मंदिर अवस्थित है, ठीक है। ये मंदिर काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर अवस्थित है और ये इस मंदिर का नाम रामप्पा मंदिर भी इन्हें कहा जाता है। रामप्पा मंदिर के नाम से भी काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर को जाना जाता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाता है क्वेश्चन घुमा के तो आप यहां से जवाब दे पाएंगे। काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर का नाम रामप्पा मंदिर भी है। और ये जो अगर काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर के बारे में बात करें तो इन्हें राजा रुद्रदेव के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। 800 साल पुराना ये मंदिर है, ठीक है। और उस समय काकतीय वंश का शासन था, ठीक है, वहां पर काकतीय वंश का शासन था आंध्र साउथ के क्षेत्र में। तो राजा रुद्रदेव के द्वारा इस मंदिर को बनाया गया और इसके शिल्पकार यानी कि इसको बनाने वाले जो थे वो थे रामप्पा, इसीलिए इसका नाम रामप्पा मंदिर के नाम से भी इन्हें जाना जाता है, ठीक है। और आपको एक बहुत ही विदेशियों के विवरण में जो फॉरेनर्स अपने बारे में जो यहाँ के बारे में लिख कर गए हैं, जिससे कि हमें प्राचीन इतिहास एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में जानकारी मिलती है। आपने इनके बारे में सुना होगा, मार्को पोलो, ठीक है, इटली से आए थे और पांड्य देश, पांड्य क्या बोलते हैं, साउथ में पांड्य जो समूह था, पांड्य साम्राज्य, उसके बारे में इन्होंने बहुत कुछ लिखा है, ठीक है, मार्को पोलो। तो मार्को पोलो ने कहा था इस मंदिर को कि जितने भी मंदिर हैं सारे मंदिरों में सबसे चमकदार तारा है ये, ठीक है, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर। तो इसके बारे में हमने अभी बात कर लिया। अब देखते हैं आगे। देखिए T20 में डेब्यू करने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बन गए? पृथ्वी शॉ। पृथ्वी शॉ अभी श्रीलंका में जो T20 चल रहा है उसमें डेब्यू करने वाले, ओपनिंग करने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं। ठीक है, सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं। 21 साल 258 दिन, 21 साल 258, 21 ईयर 258 डे इनका अभी एज हो रहा है और इतने समय में ये T20 में डेब्यू करने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। वहीं पर आप देख रहे होंगे शेफाली वर्मा, शेफाली वर्मा इंडियन क्रिकेटर है ये, ठीक है, फीमेल क्या बोलते हैं, महिला क्रिकेट टीम में है और ये भी सारे फॉर्मेट में सबसे कम उम्र की खिलाड़ी बनी है डेब्यू करने वाली। मनीष पांडे, शिवम दुबे क्रिकेटर है, इसके बारे में आप जानते होंगे। चलिए आगे देखते हैं कि भारत की सबसे उम्रदराज छात्रा, आप यहां पर देख पा रहे होंगे भारत की सबसे उम्रदराज छात्रा जिनका नाम है भागीरथी अम्मा। भागीरथी अम्मा, इनका भी निधन हो गया है। ठीक है, 105 साल के एज में इन्होंने सोचा, ठीक है, 105 साल के एज में इन्होंने सोचा कि मैं अपनी पढ़ाई को जारी रखूंगी। ये थर्ड क्लास में जब ये 9 साल की थी, ठीक है, 9 साल की थी जब भागीरथी अम्मा 9 साल की थी तो इन्होंने अपनी पढ़ाई तीसरी क्लास में छोड़ दी थी। तीसरी क्लास में इन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी और उसके बाद 105 साल की जब हुई तो इनके मन में आया कि नहीं, मुझे अपनी पढ़ाई जारी रखनी है और 105 साल के एज में इन्होंने अपनी पढ़ाई को जारी किया। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे बच्चों के साथ ये एग्जाम लिख रही हैं और 107 साल की एज में इनका निधन हो गया है। तो सबसे उम्रदराज छात्रा के रूप में जाने जाने वाली जो इनका निधन हुआ है उनका नाम है भागीरथी अम्मा। और इनको ये जो महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा इन्होंने काम किया है तो इसके लिए इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। ठीक है, नारी शक्ति पुरस्कार से भी सम्मानित किया। वहीं मिल्खा सिंह का भी इधर निधन हो गया, सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हुआ जो कि एक पर्यावरणविद थे, हुसैन लाला एक फुटबॉलर थे, इनका भी निधन हो गया। चलिए अब बात करते हैं आगे दुनिया का। देखिए जब इंडिया का पहला हो या फिर दुनिया का पहला हो, ये एग्जाम में हॉट क्वेश्चन बन जाता है, इससे क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस हो जाते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे स्टील से बना हुआ है ये जो ब्रिज है स्टील से बना हुआ है और ये एम्स्टर्डम में, नीदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम और नीदरलैंड का करेंसी है यूरो। तो नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम में ये ब्रिज का उद्घाटन किया गया है। जनता लोगों के लिए ये ब्रिज को खोल दिया गया है। ये 3D printed steel पुल है। 3D यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ प्रिंट किया गया है। ये है 3D printed, दुनिया का पहला 3D printed steel पुल यानी कि स्टील ब्रिज किस देश में, नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में इसे बनाया गया है, खोला गया है। ठीक है, आपको यहाँ से याद रखना है। ये 40 फीट लंबा है, यहाँ से यहाँ तक इसकी लंबाई 40 फीट है। ठीक है, 40 फीट लंबा है और इसको बनाने में 6 टन स्टेनलेस स्टील लगा है। ठीक है, 6 टन स्टेनलेस स्टील इसे बनाने में लगा है। ठीक है, और इसका जो डिजाइन किया गया है, ये जो 3D printing का डिजाइन किसके द्वारा किया गया है, तो एक डच रोबोटिक्स कंपनी है, मतलब नीदरलैंड की एक कंपनी है रोबोटिक्स कंपनी MX3D के द्वारा ये डिजाइन किया गया है। तो आपको यहाँ से इतनी जानकारी याद रखनी है। अब चलिए देखते हैं आगे कि टोक्यो ओलंपिक के प्रायोजक के रूप में इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, ठीक है, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने किसके साथ भागीदारी की है? IOA, Indian Olympic Association partnered with as the sponsor of Tokyo Olympics. किसके साथ? तो अडानी ग्रुप के साथ। किसके साथ? अडानी ग्रुप के साथ इसने स्पॉन्सरशिप को भागीदारी किया है टोक्यो ओलंपिक जो हो रहा है वहां पर। तो भारतीय खिलाड़ियों के लिए जो स्पॉन्सर के रूप में किन्हें शामिल किया गया तो अडानी ग्रुप को। इससे पहले IOA ने अमूल, MPL sports foundation और JSW sports के साथ भी भागीदारी ये कर चुके हैं। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। अभी अभी देखिए इंडियन ओलंपिक एक बात पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का अभी अध्यक्ष कौन है? इस समय पर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, ठीक है, नारायण रामचंद्रन जी, नारायण रामचंद्रन जी। और अभी ये जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का जो स्थापना हुआ था वो हुआ था 1927 में, 1927 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, AIFF, ठीक है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन जो है महिला फुटबॉलर, AIFF महिला फुटबॉलर ऑफ the year 2020-21 किन्हें चुना गया? Who has been selected as AIFF women's footballer of the year 2020-21। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे नंगा गोम, ठीक है, बाला देवी, नंगागोम बाला देवी जो हैं इनको AIFF महिला फुटबॉलर ऑफ the year के रूप में इन्हें चुना गया है। वहीं मीराबाई चानू के बारे में आप जान रहे होंगे, फर्स्ट वेट लिफ्टर हैं जिसे कि ओलंपिक में फर्स्ट रजत पदक भारत की ओर से इन्होंने जीता है। वहीं पर अभी देखिए प्रिया मलिक ने गोल्ड मेडल हासिल किया है, कहाँ पर? जो बुडापेस्ट में चल रहा है विश्व कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप में। MC Mary com के बारे में भी आप लोग जानते होंगे। तो ये रहा आज का हमारा current affairs. और देखिए हमारे चैनल पर विभिन्न एग्जाम्स के लिए, विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कोर्सेज और सब्जेक्ट्स कराए जा रहे हैं। आपको अगर इस वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें और दोस्तों के बीच हमारे चैनल के कंटेंट को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर करने में कोई पैसे नहीं लगते हैं दोस्तों। अगर आप हमें हमारे कंटेंट को लोगों तक पहुंचाते हैं, जो इसके लिए हम बहुत मेहनत करके आपके सामने कंटेंट्स को लेकर आते हैं, तो इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलेगी आपके लिए और कुछ अच्छा करने के लिए। तब तक मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें और अपनी पढ़ाई करने में आप व्यस्त रहें। तब तक के लिए धन्यवाद और अलविदा।